ये मानकर चलिए कि उत्तर प्रदेश की राजनीति बाइपोलर हो रही है, सत्तर फीसदी हो गई, यही दशा दिशा ग्रह गोचर रहे तो लोकसभा चुनाव आते आते सौ प्रतिशत बाइपोलर हो जाएगी। एक स्थायी पोल भाजपा रहेगा, रहेगी, वैसा ही जैसा सत्तर के दशक में देश में एक स्थायी पोल यत्र तत्र सर्वत्र कांग्रेस रहती थी, रायसीना हिल से लेके और गांव तक एक स्थायी पोल हर स्तर पर कांग्रेस होती थी। फिर समय समय पर उसके बरक्स, उसके समानांतर कोई पोल खड़ा होने की कोशिश करता था। वो लोहिया दीनदयाल का ज्वाइंट वेंचर हो सकता था, संवित सरकारों का प्रयोग हो सकता था, बहुत सारी चीजें। यूपी में मानकर चलिए बाइपोलर हो गया, जिसका एक परमानेंट पोल रहेगा बीजेपी। अब लड़ाई है कि जो दूसरा पोल है सामने वो कौन बने, ये उसकी लड़ाई जब तक सेटल नहीं हो जाएगी। और ये सेटल भी कब होगी? जब बिल्कुल मामला जो प्रतिद्वंदी लोग हैं, जो उस पोल के लिए प्रतिस्पर्धा में है, उनमें बाकी का बिल्कुल शटर डाउन नहीं हो जाएगा। अभी थोड़े थोड़े शटर खुले इसलिए संघर्ष चलेगा। बसपा के पास अभी तेरह फीसदी वोट है, इसलिए वो छटपटाएगी, स्वाभाविक है। कांग्रेस की छटपटाहट लगभग खत्म हो चली, क्योंकि वो जान गए कि मान लो अब दो परसेंट के बाद कहां कितना उठेंगे, स्टेरॉइड भी लगा लेंगे तो दौड़ना छोड़ो, चलने लायक नहीं हो पाएंगे जब इतनी कमजोरी आ गई शरीर में। लेकिन मायावती जी को लग रहा है तेरह परसेंट है तो अभी खेल हो सकता है, बशर्ते अल्पसंख्यक मतदाता मेरी तरफ आ जाए, ये सपा की तरफ नहीं रहे, ये बट जाए, चलो इतने में ही संतोष कर लेंगे। तो जानते हैं इस बात को, इसीलिए ये चलता रहेगा। अचानक से किसी दिन पता लगेगा सपा की तरफ से कोई हो जाएगा कि मायावती B टीम है, और अचानक से आपको लगेगा यार कोई तात्कालिक कारण तो था नहीं प्रोवोकेशन का, फिर मायावती जी ऐसा क्यों बोल रही हैं? नहीं, तात्कालिक नहीं, वही दिल की टीस है और लड़ाई है मुस्लिम वोट को अपनी तरफ करने की। और हिंदुस्तान में एक बड़ा भारी परसेप्शन है कि भाजपा के साथ जिसको खड़ा कर प्रदर्शित कर पाओ आप, उससे मुसलमान वोट हट जाएगा। इसी धारणा नैरेटिव के के लिए दोनों पार्टियां कोशिश कर रही हैं, कुश्ती लड़ रही हैं, सपा भी बसपा भी।
और इस नैरेटिव से मुसलमान किसके पास रहेगा, किसके पास जाएगा, वो तो भविष्य की बात है, लेकिन ये नैरेटिव भाजपा को मजबूत करता है, ये भी जान लीजिए। क्या? क्योंकि जो फिर बाकी बचती है तिरासी परसेंट, बयासी परसेंट की भारत की जनसंख्या, वो भी फिर कुछ चिंतन करती है ना। तो एक किस्म का पोलराइजेशन दूसरे किस्म के काउंटर पोलराइजेशन को जन्म देता है। उधर केक बड़ा है, इसलिए बीजेपी की मजबूती बड़ी हो जाती है। एक दूसरी बात मैं एक टिप्पणी करूँगा ये महँगाई के मसले पर। मेरे लिए ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि चौदह में कितने का था और चौरासी में कितने का था, उन्नीस सौ चौरासी में, है? मैंने पांच सौ सत्तर रुपए तोला सोना देखा, अब उसका क्या करें? नहीं, लेकिन हां ये बात सच है कि महँगाई आज के दौर में ज्यादा कष्टपूर्ण है। दो वर्ष के कोरोना के तांडव ने हिंदुस्तान के गरीब और मध्यम वर्ग की कमर तोड़ के रख दी, तबाह हो गया वो, रोजगार खत्म हो गए, नौकरियाँ घट गई, जिनकी बची उनकी तनख्वाहें आधी हो गई, चौथाई हो गई, घर के सदस्य कम हो गए, काल के गाल में समा गई। उनके लिए पचास रुपया माने रखता है सिलेंडर। जो लोग ये कहते हैं बीपीएल कार्ड होल्डर को अनाज मिल रहा है, बीपीएल को ही मिल रहा है ना। और जो भारत का सबसे बड़ा मध्यम वर्ग है वो तो लाइन में भी नहीं खड़ा हो सकता, उसके पास तो बीपीएल कार्ड भी नहीं, वो कहां जाए? वो दो सौ रुपए किलो सरसों का तेल खरीद कर क्या खाएगा? और इसकी चिंता शासन को करनी होगी। यह तर्क ठीक नहीं होता होगा अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव में, उससे इनकार नहीं करता। मिश्रा जी, बाप जब रात में घर आता है तो छोटे छोटे बच्चे उसकी ओर इस उम्मीद से बैठ देखते हैं कि ये कुछ लाया होगा, उससे खाना बनेगा। बाप अगर उससे ये कहे कि बेटा बाहरी परिस्थितियाँ ऐसी हैं, उसके चलते कुछ नहीं मिल रहा है, बच्चों को समझ नहीं आएगा। सरकार की भूमिका वही होती है पिता की, ये जान लीजिए। ये हिंदुस्तान है, यहाँ तो है ही प्रजा संतान जैसी होती है। तुलसी ने कहा मुखिया मुख सो चाहिए, जैसे मुंह होता है, जाता सब उसमें है, लेकिन उसके बाद वो शरीर के सारे अंगों को पोषित करने के लिए उनकी जरूरत की चीजें वहां वहां तक ट्रांसफर करता है। ये राजनीतिक फुटबॉल नहीं है कि आपस में खेलो। मैं मानता हूं राजनेताओं को महंगाई प्रभावित नहीं करती, क्योंकि जितने का सिलेंडर है भैया मिश्रा जी, जितने का कुल सिलेंडर का दाम है, उतने में तो आपके दो जोड़ी कुर्ते पजामे ड्राई क्लीन होके आते हैं। आपके ठेंगे पे है महंगाई सबके। क्या जैसे भारत का आम आदमी विक्रम टेम्पो नहीं पकड़ सकता चमनगंज से चुन्नीगंज से, उससे ज्यादा सरलता से तो आप चार्टर्ड विमान में घूमते हो। आपको क्या फर्क पड़ रहा है सरसों के तेल क्या हिसाब बिक रहा, क्या फर्क पड़ेगा भाई बताओ? नहीं पड़ेगा। ताज और ओबेराय में कॉफी और चाय और टोस्ट खाने वाले लोगों को कब से महंगाई चिंतित करने लगी? ये ठीक है, भाषण के लिए आते हो तो थोड़ा आंखों में ग्लिसरीन लगा सकते हैं आप लोग, जनता के बीच जाओ तो, लेकिन असली जीवन तो वही है दोस्त। घर में सौ सौ एसी लगे हैं, पचास पचास सौ सौ हरकारे हैं मां बदौलत के मिजाज पुरुषी के लिए, और इसमें कोई पीछे नहीं। जिन्हें दो परसेंट वोट मिला वो भी, जिन्हें कुल चार लाख मिला वोट वो भी, और जिन्हें चार बयालीस फीसदी मिला वो भी, सब उसी गंगा में नहा रहे हो क्या? ऐसे ऐसे लकदक सोफे पड़े, ऐसे ऐसे झाड़ फानूस लटक रहे हैं घरों में। कौन मूर्ख कह रहा है कि महंगाई है? राजमहल से बाहर निकलकर देखिए तो महंगाई की तपिश समझ आएगी आपको, तब आपको समझ आएगा हिंदुस्तान कहां पर है। बातें करना बहुत सरल है मित्र, कैमरों के सामने पदयात्रा करना अलग चीज होती है मित्र चतुर्वेदी जी, और पैसा ना हो, ऑटो नहीं कर सके, रिक्शा नहीं कर सके, तब पैदल चलना अलग बात होती है। मेरी तीन करोड़ की, मिश्रा जी, मेरी तीन करोड़ की मर्सिडीज पीछे चल रही है और मैं कह रहा हूं मैं पदयात्रा कर रहा हूं देश के लिए। ऐसे आडंबर को मेरा प्रणाम, ऐसे आडंबर को मेरा सहस्त्रबार प्रणाम।
चेले चापड़ों की फौज मेरे पीछे चल रही है, बीस बीस कैमरामैन चल रहे हैं, और मैं कहां जा रहा हूं? जिला अस्पताल में छह छह केले बांटना है, उसकी फोटो खिंचाने जा रहा हूं। ऐसी समाज सेवा को भी मेरा प्रणाम। इसलिए जब राजनेता कहते हैं महंगाई का विषय विपक्ष वाले करते हैं, तो मुझे उनसे पर भी बड़ी कोफ्त होती है। अरे आप ये बात मत करो भाई, आपके मुख से मुंह से शोभा नहीं देती। आपके घर की एक प्लेट की कीमत उतनी है जितने में ननकू की पूरी झुग्गी बिक जाए। मुझे ऐसी प्लेटों के दर्शन करने का अवसर मिला, ऐसी कटलरी बोलते उनको, कटलरी है ना चतुर्वेदी जी, है ना ऐसी कटलरी जिनमें ननकू और रज्जाक की पूरी झोपड़ी बिक जाएगी भाई साहब। क्या वहां बदन पर कपड़ा नहीं, आप खाना भी खाते हो तो कपड़ा टांग पर डालते हो, वो अलग आता है एक ड्राई क्लीन होके, वो अलग रंगबाजी है। बहुत नहीं बदला, राजतंत्र समाप्त हो गया मिश्रा जी ऑफिशियली, लेकिन महल समाप्त नहीं हुए। दरबार की जगह संसद और विधानसभा आ गई, लेकिन राजमहल समाप्त नहीं हुए भारत से। राजमहल आज भी है। कई बार फोटो आ जाती है, जनता उनको देखती है, भैया त्यागी जी क्या, तो उसकी आंखें फट जाती हैं कि बाप रे बाप, हैं ऐसी मेज, ऐसा सोफा। फिर वो लोग बाहर आके जब बाइट देते हैं कि नहीं देखिए महंगाई से जनता की कमर टूट रही है और हमको बड़ी चिंता है, तो जनता बड़ी विद्रूपता के साथ हंसती है। इसीलिए आप देखिए नौ सौ रुपए का सिलेंडर था, फिर भी सपा बसपा कांग्रेस को वोट नहीं दिया आदमी ने, क्योंकि वो जान रहा है कि किसी की बात पर भरोसा ही नहीं। आपको भी वही करना, इनको भी वही करना, तो यही ठीक है, अन्यथा कोई दूसरा लॉजिक बता दो क्यों ऐसा हुआ। बाद में यह कहना कि हम जनता को समझा नहीं पाए, बात ठीक नहीं। आपके शब्दों में प्राण तत्व गायब हो गया, जनता को आपके कहे पर यकीन नहीं रहा। उसको पता है कि हमको जीने मरने का अपने आप ही देखना है, जो कुछ देखना है।
इसीलिए आपके कहे पर भरोसा नहीं करती। अतीत के अनुभव को की एक श्रृंखला है जनता के पास। किसी से गांव में, शहर में जाके कस्बे में पूछिए तो वो सीधे ये कहते हैं, भैया कौन पार्टी हमारे घर का चूल्हा जलाएगी, करना हमें पड़ेगा। ये मूल भाव है देश के आम आदमी का। इसको ध्यान रखेंगे तो आप बेहतर राजनीति कर पाएंगे।
AbUttarChahiyeWithAmitabhAgnihotri brought you by Kesari मरहम एवं तैलम, वर्षों से दर्द पे सबसे ज्यादा असरदार। And Prayag PTMT bath fittings and accessories, quality बेमिसाल, लिख के ले लो।